Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. Video में हम परफेक्ट कंपटीशन monopolistic competition के बीच का जो अंतर है वो समझने वाले हैं। अभी हमने लास्ट वीडियो monopolistic कंपटीशन को पढ़ा, ठीक है। तो अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है? एक पूर्ण प्रतियोगिता बाज़ार के अंदर आता है, एक अपूर्ण प्रतियोगिता बाज़ार कहा जाता है एक को। तो दोनों में क्या अंतर है, दोनों ही लैंग्वेज में डिस्कस करेंगे। तो देखो, सबसे पहले number of buyer seller, perfect competition और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में दोनों में ही लार्ज नंबर ऑफ बायर्स, क्रेता और विक्रेताओं की संख्या काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। लेकिन परफेक्ट कंपटीशन में बहुत सारे बायर्स होते हैं, बहुत सारे सेलर होते हैं। Monopolistic कंपटीशन में बायर्स तो आपको बहुत सारे मिलेंगे, ठीक है, लेकिन परफेक्ट कंपटीशन के अंदर भाई बायर्स और सेलर बहुत सारे मिलेंगे, लेकिन परफेक्ट कंपटीशन से कम होते हैं, ठीक है। प्रोडक्ट डिफ्रेंशिएशन की बात करें, परफेक्ट कंपटीशन में प्रोडक्ट्स कैसे होते हैं? होमोजीनियस होते हैं, एक जैसे होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं, ठीक है। साइज, शेप, क्वालिटी, क्वांटिटी सब एक जैसी होती है। लेकिन monopolistic कंपटीशन में आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं प्रोडक्ट को, ठीक है। जैसे मैंने टूथपेस्ट का टूथपेस्ट का आप लोगों को एग्जांपल दिया था, सोप का, डिटर्जेंट है, ये सब का एग्जाम्पल दिया था। तो आप यहाँ पे प्रोडक्ट को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, लेकिन पूर्ण प्रतियोगिता में बात करें मोनो परफेक्ट कंपटीशन में आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बैरियर्स टू एंट्री की बात करें, परफेक्ट कंपटीशन में कोई बैरियर नहीं होता एंट्री एग्जिट में, ठीक है। कोई भी फर्म्स आ सकती है इजीली और कोई भी फर्म जा सकती है, अगर उसे लॉस हो रहा है तो वो लीव कर सकती है मार्केट को। Monopolistic कंपटीशन में कुछ बैरियर होते हैं, ठीक है, कुछ जैसे भाई ब्रांड की लॉयल्टी है, पेटेंट राइट है, अगर एक के पास है तो आप उसका यूज़ नहीं कर सकते। न्यू फर्म को थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा जैसे मोनोपोली में होती है, ऐसा नहीं है। फ्री एंट्री एग्जिट होता है यहाँ पे भी, लेकिन एंट्री में थोड़े से बैरियर हैं, ठीक है, एग्जिट में नहीं है, एंट्री में थोड़े बैरियर है। प्राइस डिटर्मिनेशन की बात करें, परफेक्ट कंपटीशन में एक सिंगल सेलर जो है इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता मार्केट प्राइस को कि भाई वो अगर प्राइस राइज कर रहा है या कम कर रहा है तो उसी की सेल पे इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मार्केट में दूसरे अल्टरने जो है प्रोडक्ट अवेलेबल है और सेम होमोजीनियस है, एक एक जैसे हैं, आइडेंटिकल प्रोडक्ट है, तो कोई भी कंज्यूमर किसी भी मार्केट में जाके खरीद सकता है, ठीक है। तो यहाँ का डिमांड का परफेक्टली इलास्टिक होता है, अगर एक ने अपना प्राइस बढ़ाया तो दूसरे पर डिमांड शिफ्ट हो जाएगी। और monopolistic की बात करें, यहाँ सिंगल सेलर थोड़ा सा मार्केट प्राइस को इन्फ्लुएंस कर सकता है, तो यहाँ का डिमांड कर्व स्लो, भाई अगर उसे अपनी सेल बढ़ानी है, भाई उसके जैसे भाई टूथपेस्ट है, बहुत सारे ब्रांड है, भाई अगर उसे अपनी सेल बढ़ानी तो बाकी ब्रांड से वो अपना जो प्राइस है कम कर देगा, ठीक है। तो थोड़ी बहुत जो है लोग उसकी तरफ जो है डिमांड जो है उसकी इंक्रीज़ हो जाएगी। हम ये नहीं कहेंगे पूरी तरीके से भाई जिनको दूसरा टूथपेस्ट की ब्रांड पसंद होगी तो वो वही ब्रांड खरीदेंगे अगर प्राइस उसका ज़्यादा भी है एज़ कंपेयर टू मान लीजिए ए बी सी तीन टूथपेस्ट जो है मार्केट के अंदर है, तो ए वाले ने अपना प्राइस कम कर दिया तो बी और सी के जो कंज्यूमर थे थोड़े शिफ्ट हो जाएंगे, पर, पर सभी कंज्यूमर तो शिफ्ट नहीं होंगे ना, ठीक है। तो यहाँ पे प्राइस मेकर होते हैं monopolistic के अंदर फर्म जो होती हैं, क्योंकि वो खुद ही अपने प्राइस खुद डिसाइड करती हैं। और हम बात करें परफेक्ट कंपटीशन की तो यहाँ प्राइस टेकर होती हैं, क्योंकि यहाँ सभी फर्म जो होती हैं इंडस्ट्रीज़ के अंदर, ग्रुप ऑफ फर्म्स क्या कहलाता है, ग्रुप भाई फर्म्स का जो ग्रुप है वो इंडस्ट्री कहलाता है, तो सभी फर्म्स मिलकर डिसाइड करती हैं, क्योंकि सभी का एक जैसा प्रोडक्ट होता है कि भाई अगर प्राइस दस रुपये रखना है तो सभी फर्म्स के प्रोडक्ट का प्राइस दस रुपये होगा, ठीक है, कोई ना ज़्यादा करेगा ना कोई कम करेगा।
मार्केट पावर, और यहाँ मार्केट पावर की बात करें तो यहाँ पे सिंगल सेलर इफेक्ट नहीं करता क्योंकि यहाँ प्राइस टेकर होते हैं। परफेक्ट कंपटीशन में, मोनोपोलिस्टिक में सिंगल सेलर जो है उसके पास कुछ मार्केट पावर होती है कि भाई अगर उसका प्रोडक्ट बिक रहा है उसके पास मार्केट पावर है, एडवर्टीजमेंट के थ्रू अपनी सेल बढ़ा सकता है, ठीक है, इन्फ्लुएंस कर सकता है वो मार्केट के प्राइस को। अगर वो कम करना चाहे अपनी सेल बढ़ाने के लिए तो वो कर सकता है। अगर उसके प्रोडक्ट की भाई उसको सेल बढ़ानी है, लोग उसका प्रोडक्ट पसंद कर रहे हैं कि भाई उसकी सेल इंक्रीज़ करने के लिए वो मार्केट प्राइस को, अगर वो लोग ज़्यादा भी पसंद कर रहे हैं भाई उसकी सेल इतनी हो रही है तो वो थोड़ा बहुत बढ़ा भी सकता है प्राइस। अगर लोगों को उसका प्रोडक्ट पसंद होगा तो वो ज़रूर खरीदेंगे। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन परफेक्ट कंपटीशन का मेन एम होता है। यहाँ पे बात करें मैक्सिमाइज करना प्रॉफिट, जहाँ पे मार्जिनल कॉस्ट इक्वल होती है मार्जिनल वैल्यू के। और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में मैक्सिमाइज करता है प्रॉफिट कहाँ पे, higher price than the marginal cost, ठीक है। मार्जिनल कॉस्ट से भाई जो एक्स्ट्रा कॉस्ट उसकी लग रही है उससे प्राइस ज़्यादा होगा, ठीक है, वहाँ पे उसका प्रॉफिट मैक्सिमाइज होता है। तो यहाँ पे ये हमारा जो डिफरेंस है वो ख़त्म होता है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो like share and subscribe my channel. Thank you.